Hello guys, my name is Pawan Nagar and you are watching enmeder. And देखिए, डेली के 24 आवर का एकदम सही तरीके से यूज करना हर कोई चाहता है। हर कोई चाहता है कि यार इन डेली के 24 घंटे के अंदर ना मैं मैक्सिमम आउटपुट निकाल सकूं। एंड इन दिस वीडियो मैं आपको मेरी खुद की लाइफ के डेली रूटीन की तीन ऐसी बातें बताऊंगा जिन्हें मैं रात को सोने से पहले एकदम रिमेंबर करके सोता हूं कि यार जब मैं सुबह उठूंगा ना तो मुझे तीन चीज़ें एकदम स्ट्रिक्टली फॉलो करनी है, किसी भी कंडीशन में मुझे ये तीन चीज़ें नहीं छोड़नी है। ओके एंड देखिए जो ये तीन चीज़ें हैं ना, जो मैं वीडियो में आगे आपको बताऊंगा, ये बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं। आपने कहीं ना कहीं इनके बारे में ज़रूर सुना होगा, चाहे आपके पेरेंट्स से सुना हो या फिर आप जिन्हें आइडियल मानते हो आपने उनसे सुना होगा। एंड इन तीन चीज़ों में से जो पहली चीज़ है वो है सुबह को जल्दी उठना। दूसरी चीज़ क्या है, जॉगिंग, या फिर आप अगर योगा करना चाहते हो योगा कर सकते हो, कोई वर्कआउट करना चाहता है, जिम विम का शौकीन है तो वह कर सकता है। एंड जो तीसरी चीज़ है वो है डेली का प्लान डिसाइड करना, या फिर बोल दीजिए एक लिस्ट बनाना जिसमें आपके डेली की प्लानिंग लिखना कि मुझे आज क्या क्या करना है। एंड देखिए जो ये तीन चीज़ें हैं ना, सुबह जल्दी उठना, जॉगिंग को करना या फिर एक्सरसाइज करना, जॉगिंग जाना या एक्सरसाइज करना, एंड तीसरी चीज़ क्या हुई, डेली का शेड्यूल फिक्स करना। जो ये तीन चीज़ें हैं ना, मैंने अब तक मेरी लाइफ में जितने भी इंटरव्यू देखे हैं या फिर मैंने जितने भी लोगों की बायोग्राफी पढ़ी है ना, उन सभी लोगों में ये तीन चीज़ें बहुत ही ज़्यादा कॉमन थी। एंड यार इन सभी लोगों के बायोग्राफी को पढ़ के या फिर बोल दीजिए इन सभी लोगों के इंटरव्यू को देखने के बाद मैंने इन तीनों चीज़ों को मैंने अपनी लाइफ में डाला ना, या फिर जब मैंने इन तीनों चीज़ों को फॉलो किया ना, तो यार मेरी लाइफ में एकदम चमत्कार सा हो गया। पहले मैं कोई भी काम एकदम ठंडा होके करता था, कोई एनर्जी नहीं है, बैठा हूँ तो बैठा ही हूँ, दो घंटे से कोई टॉपिक पढ़ रहा हूँ तो पढ़ ही रहा हूँ, या फिर अदर जो भी काम हो गए, दिमाग में कोई थॉट्स ही नहीं आ रहे हैं, कोई माइंड में कोई प्लान ही नहीं आ रहा, तो ओवरऑल यूँ है कि सारा काम बिल्कुल ठंडा ठंडा करता था। बट इन तीन चीज़ों को फॉलो करने के बाद मेरी लाइफ बिल्कुल बदल गई। दिमाग में नए नए आइडियाज़ आने लगे, एकदम मैं सोचने लगा कि यार नहीं, इस चीज़ को ऐसे नहीं ऐसे करते हैं, इससे ये चीज़ और भी बेटर हो गई। नए नए थॉट्स आने लगे, नए नए माइंड में स्ट्रेटजीज प्लानिंग्स आने लगी कि यार चीज़ों को ऐसे करते हैं। मैं सारे दिन एकदम एनर्जेटिक रहने लगा, मतलब मैं कोई भी काम करता ना तो वो एकदम डबल एनर्जी के साथ करता। एंड यार आप सब जानते हो कि यार आप कोई भी काम करो और आपके अंदर एकदम एनर्जी आए तो यार उस काम को करने का मज़ा ही कुछ और होता है। एंड देखिए अब इसके बाद आपके दिमाग में दो क्वेश्चन आ सकते हैं, और भी आ सकते हैं, लेकिन मेनली दो क्वेश्चन पक्का आपके दिमाग में आएंगे। पहला क्वेश्चन क्या आएगा कि सर हम तो कॉलेज स्टूडेंट हैं, सर हम रात को तो सोते हैं बारह एक दो तीन, कोई तो चार बजे सोते हैं, एंड सर फिर सुबह उठने का तो पूछो ही मत आप, एंड सर जॉगिंग का तो आप भूल ही जाओ। तो ये वाला क्वेश्चन मैक्सिमम लोगों के दिमाग में आएगा क्योंकि हमारे मैक्सिमम व्यूवर्स स्टूडेंट ही है। तो देखिए यार इस वाले क्वेश्चन का मेरे पास एक ही आंसर होगा कि यार देखिए अगर आपने कोई चीज़ करने की दिमाग में ठान ली है ना कि नहीं मुझे ये चीज़ करनी ही है, मुझे लाइफ में कुछ सक्सेस काम करना है, तगड़ा काम करना है, तो यार ऐसे सोने से तो सोने से तो काम नहीं चलेगा। आपको कुछ हटके करना पड़ेगा, तभी आपको आपकी लाइफ कुछ हटके देगी। ओके, तो वही आज ही आप रात को थोड़ा जल्दी सोना स्टार्ट कर दीजिए, नौ या दस बजे, ताकि आप सुबह जल्दी उठ पाए, आप टाइम पर जॉगिंग को जा सके और आप सुबह उठकर फिर आप अपने पूरे दिन की स्ट्रेटजी बना, मतलब प्लानिंग कर सके कि मुझे आज क्या क्या करना है। एंड सेकंड बात आप बोलेंगे, मतलब सेकंड क्वेश्चन जो आपके दिमाग में आ सकता है वो है कि सर हम सारे दिन कॉलेज रहते हैं, हमारी पोस्टिंग्स रहती है, तो सर फिर हम रात को जल्दी सो नहीं पाते। तो देखिए यार, ये भी आप एक टाइप से बहाना बना रहे हो, क्योंकि यार आप आप खुद को मत लीजिए, आप किसी और बंदे को लीजिए। जस्ट लाइक कोई कंपनी का एचआर है, कोई कंपनी का सीईओ है, या फिर कोई भी मैनेजर है, तो यार हर जगह नियर अबाउट सात से आठ घंटे का वर्किंग टाइम होता है, वर्किंग आवर्स होते हैं। और आपके कॉलेज में भी क्या है, यही तो है, आप नौ बजे कॉलेज जाते होंगे, चार या पाँच बजे आते होंगे, तो वही यार आपका भी तो छः से सात या फिर आठ घंटे ही तो है। ओके, तो वो उसका भी सेम है। और मैंने जिनके इंटरव्यू देखे वो सारे, कोई एचआर था, कोई सीईओ था, तो उनके भी working hour near about seven या एट आवर ही है। तो ऑफकोर्स यार एक टाइप से ये बहाना हो गया कि सर सारे दिन कॉलेज जाते हैं तो सुबह रात को जल्दी सो नहीं पाते। मैंने बोला ना यार कि अगर आपने कोई चीज़ करने की ठान रखी है तो हर एक चीज़ पॉसिबल है लाइफ के अंदर। एंड इसी के साथ जो थोड़े खुरापाती दिमाग के बंदे होते हैं उनके माइंड में ये क्वेश्चन ज़रूर आएगा कि सर मेरी ज़िंदगी तो एकदम झकाझक चल रही है, एकदम टकाटक चल रही है, और सर मैं सुबह जल्दी भी नहीं उठता, सुबह मैं जॉगिंग को भी नहीं जाता, मेरा कोई प्लानिंग भी डिसाइड नहीं होती डेली का कि मुझे आज के ट्वेंटी फोर आवर क्या क्या करना है, और सर मेरी लाइफ एकदम सही चल रही है, मैं टाइम पे पास हो रहा हूँ, सब कुछ सब सब कुछ सही चल रहा है। तो देखिए इस टाइप के students के लिए मेरा एक ही आंसर होगा कि अच्छी बात है यार, आपकी लाइफ एकदम सही चल रही है, बट आप क्या करना, एक बार ये तीनों चीज़ें सात दिन तक फॉलो करना, मिनिमम सेवन डेज एकदम होनेस्टली। सुबह जल्दी उठना, सूर्योदय से पहले यानी कि सनराइज से पहले जॉगिंग को जाना एंड अपना प्लानिंग डिसाइड करना। तो जिनकी ज़िंदगी टकाटक चल रही है ना, वो अपनी लाइफ में और भी ऊपर तक जाएंगे। ओके, तो I hope आप मेरी बात समझ गए होंगे। एंड फाइनली मैं वीडियो का एंड एक लाइन से करूंगा कि यार लाइफ में कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती, सब कुछ आपके डेडिकेशन पे डिपेंड करता है, आपके माइंड, आपका माइंड कितना स्ट्रॉन्ग है उस पर डिपेंड करता है। Okay and bye.